Welcome to A-PANKAJ98 Education. दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता है कि आपकी पूर्वांचल यूनिवर्सिटी ने बीएड का 2021 और 23 सेशन का काउंसलिंग डेट निर्धारित कर दिया है 17 सितंबर। 17 सितंबर काउंसलिंग डेट आ गई है। मैंने इसके बारे में पहले ही बता दिया है और मैंने वीडियो भी बना के आपको दिखाया था कि क्या नियम होगा, पहली काउंसलिंग कब होगी बीएड की और दूसरी काउंसलिंग कब होगी और किस प्रक्रिया पे होगी। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि डायरेक्ट एडमिशन जो होगा, जिनका रैंक कम है उनका डायरेक्ट एडमिशन कॉलेज में क्या प्रोसेस होने वाला है, क्या तरीका है, सारा चीज़ इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नए प्रकार की वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। तो आइए वीडियो को हम लोग, जैसा कि मैं बता दूं कि आपके सामने मैंने बीएड द्वितीय पाठ्यक्रम प्रवेश परीक्षा 2021-23 का आयोजन लखनऊ विश्वविद्यालय का पीडीएफ लेके आ गया हूं। काउंसलिंग दिशा निर्देश डायरेक्ट एडमिशन, यानी आप देख रहे हैं सीधा प्रवेश काउंसलिंग यहाँ पे अल्पसंख्यक सीटों पर। ये राउंड 4 का है और राउंड 3 का। राउंड 3 और 4 में आप डायरेक्ट एडमिशन अपना ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या प्रक्रिया होने वाली है सारा चीज़ मैं बताऊंगा। यह पीडीएफ आपको ऑफिशियल साइट पे कैसे मिलेगा मैं वो भी बताऊंगा। अभी सरकारी रिजल्ट पे अपलोडेड नहीं हुआ कुछ भी, ना काउंसलिंग का डेट ना कुछ, तो सारा चीज़ मैं बताने वाला हूं आपको। यहाँ पे देखिए आपका दिया है सीटों पर सीधा प्रवेश। यहाँ पे क्या है, अल्पसंख्यक महाविद्यालय को अपनी स्वयं की प्रवेश परीक्षा आयोजित कर अल्पसंख्यक सीटों पर प्रवेश का अधिकार होता है। यहाँ पे देख लीजिए सीधे सीधे बताया गया है। किंतु प्रायः अनेक अल्पसंख्यक महाविद्यालयों स्वयं की परीक्षा आयोजित न करके संयुक्त परीक्षा में सम्मानित अभ्यर्थियों की वरीयता सूची से चयन करने के अपने प्रवेश प्रक्रिया संपन्न कर, करते हैं तथा बाद में प्रवेशित छात्रों की सूची को सत्यापित करते हेतु प्रेषित करते हैं कि इस प्रक्रिया में अत्यधिक समय तथा श्रम लगता है। इस प्रक्रिया को सुगम बनाने और अल्पसंख्यक संस्थानों की सुविधा हेतु काउंसलिंग का एक अतिरिक्त चक्र प्रस्तावित किया जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं बता दूं नियम जो दूसरा, अल्पसंख्यक संस्था पहले ही अपनी गैर अल्पसंख्यक सीटों कॉलेजों की 50% सीटें के लिए नियमित counselling round first, round two और राउंड 3 में भाग ले चुके हैं, यानी यह पहले ही भाग ले चुके रहते हैं। यहाँ पे मैंने बता दिया गया सीधे सीधे। अब जो बात आती है यहाँ पे आपका तीसरा जो है, काउंसलिंग का यह चक्र सिर्फ अल्पसंख्यक सीटों के लिए ही होता है। कॉलेज की शेष सीटें अल्पसंख्यक संस्था होता चाहते तो काउंसलिंग के इस दौर के माध्यम से अल्पसंख्यक सीटों को भी भर सकते हैं, लेकिन वो नहीं भरते हैं। काउंसलिंग का यह चक्र अल्पसंख्यक संस्थानों के लिए अनिवार्य नहीं है। केवल वे अल्पसंख्यक संस्थान जो जेई बीएड 2021 की मेरिट सूची के अभ्यर्थियों से अपनी अल्पसंख्यक सीटों सीटें भरना चाहते हैं भाग ले सकते हैं। ठीक है, अल्पसंख्यक संस्था बीएड की शर्तों को पूरा कर उस विश्वविद्यालय जिसने वह संबंध है कि सहमति से किसी अन्य प्रक्रिया से अल्पसंख्यक सीटों पर अपना प्रवेश करा सकते हैं। इस स्थिति में लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा प्रवेश छात्रों की सूची का सत्यापन नहीं किया जाएगा। ठीक है, काउंसलिंग का यह चक्र कॉलेज स्तर पर किया जाता है। सीधा प्रवेश में भाग लेने वाले कॉलेजों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रिया के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जल्द ही लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइटों पर जारी कर दिया जाएगा। इसको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि यहाँ पे निर्देश जारी होगा। कि काउंसलिंग का यह चक्र कॉलेज स्तर पर किया जाता है। सीधा प्रवेश में भाग लेने के कॉलेजों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रिया के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जल्दी लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर आपको दिया जाएगा। तो उसकी वेबसाइट को आप हमेशा चेक करते रहेगा और लखनऊ विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है मैं उसको आपका लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक को जाके एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे बार बार नोटिस को देखते रहिएगा। ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि अल्पसंख्यक दर्जे वाले कॉलेज में नियमित सीटों पर प्रवेश काउंसलिंग प्रक्रिया के राउंड वन, राउंड टू और राउंड थ्री के दौरान किया जाएगा। राउंड फोर में केवल अल्पसंख्यक सीटों पर ही दाखिले होंगे। आप समझ लीजिए, यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट आपके लिए यह है कि केवल वही अभ्यर्थी, देखिए यहाँ पे दिया है, केवल वही अभ्यर्थी काउंसलिंग के इस दौर में भाग ले सकते हैं जिनके पास वैध राज्य रैंक हो, यानी आपके पास एक रैंक होना चाहिए। अगर रैंक नहीं है, स्टेट रैंक, तो आपकी काउंसलिंग नहीं होगी, ना ही आपका डायरेक्ट एडमिशन होगा। कहने का मतलब है कि आप बीएड के एग्ज़ाम अनिवार्य रूप से दिए हैं, तो अगर आप बीएड के एंट्रेंस एग्ज़ाम ही नहीं दिए हैं तो आप डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते। ठीक है, जिन अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के किसी भी दौर में प्रवेश नहीं दिया गया, केवल वे अल्पसंख्यक सीटों पर प्रवेश पात्र हैं। मतलब अगर आपने जो है कि बीएड का एग्ज़ाम दिया था एंट्रेंस, लेकिन आप काउंसलिंग के लिस्ट में नहीं हैं, तो भी आप अल्पसंख्यक सीटों पर प्रवेश ले सकते हैं, लेकिन आपके पास एंट्रेंस एग्ज़ाम देना जरूरी। ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है वह कॉलेज लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अभ्यर्थी के विवरण का सत्यापन करेगा और नियमों के अनुसार अभ्यर्थियों को सीधे प्रवेश देगा। अभ्यर्थी का सत्यापन जेई बीएड परामर्श पोर्टल पर अभ्यर्थी की पंजीकृत और वैकल्पिक मोबाइल नंबर पर भेजे गए ओटीपी को दर्ज करके करना होगा। ये सारा क्रिया है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यहाँ पे मैं बता दूँ कि अल्पसंख्यक सीटों पर सीधे प्रवेश प्रक्रिया में भाग लेने के लिए उम्मीदवार को काउंसलिंग शुल्क रुपये सात सौ पचास का भुगतान करना होगा और शुल्क कॉलेज स्तर पर जमा किया जाएगा। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस थी, आपको लिंक दे दूंगा, आप जाके सभी नोटिस को पढ़िए और जितने भी अपडेट आते हैं उसको डेली बाय डेली देखते रहिए ताकि आपको कहीं भटकने की जरूरत ना हो। वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर करिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।